बच्छों आज स्टार्ट करते हैं लगभग सारे बच्चे आ गया हैं अभी सारे तो नहीं आएं बहुत कम ही है बोर्ष मोडल हम लोग डिसकस कर रहे थे और अभी तक हम लोग क्या डिसकस कर लिये थे लोगे दान्तिंट अभी बॉर्षिर्ट आपड़जन टाती क्या है एं लास्टी क्या होता वहोगां सब कौ को पता है रे अध्येस didi is giorn लिगों टात हैन जोता अफ और जट बायं के प्रॉोष्टनाल का ज्वादा था मानिस 13.6 Z square by N square Z is number of protons I hope कि यहां तक ही डिसक्स किया था स्वाथी और सर राइट बग्स कॉंस्टेंट भी हो गया था क्या बताय था राइट बग्स कॉंस्टेंट भी हो गया था हाँ रिडबर कॉंस्टेंट जस्ट बताय था तो 1 by lambda जो था वो कितना था यह डिसक्स किया था तो पहले काहा था जो डेल्टा ई आएगा कुछ E N मानेस E M काहा था या E 2 मानेस E 1 जो भी है मुझे ध्यान नहीं है 2 ने ले रिटा है इनर्जी लेवल्स हमने डिसक्स कर लिया था सपोज Nth लेवल है और यह Mth लेवल है ऐसे हमने डिसक्स किया था बच्चों अगर कोई N से M में आ रहा है Nth लेवल से Mth लेवल में आ रहा है तो डिल्टाई जो हो जाएगा वो E N इनिशल मानस फानल इनिशल का जादा है बच्चों तिया जाता था तुम्हारा सम्थिंग सम्थिंग इनिटो जैड़ स्क्वार बच्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च्च सम्टिंग जेड़ स्क्वार वन बाइम स्क्वार मानिस वन बाइन स्क्वार तुम्हाँ पर फिल कर सकते हो क्या होता है वन बाइ लाम्डा इस उकल टू यह एच्ची लिखाया है इस पूरे टम को यह लाए टम को वित एच्ची इसको ही आर बोल देते हैं सो वन बाइ आर स्वरी वन बाइ लाम्डा आर जेड़ स्क्वार वन बाइन स्क्वार मानिस वन बाइम स्क्वार उल्टा कर दिया एन बड़ा है और एम छोटा है रिडवर कॉंसेंट का वैल्यू कितना होता है 1.097 x 10 to the power 7 per meter यहां तक मैं क्लियर ना और एक और चीज अभी लिख लेटाओं आर इसको माना है बच्चो इस पूरे को तो देखो ऐसे लिख सकते हैं रहC Z2 by N2 or sin- in terms of इडवर कॉंसेंट we can write this यह वहले टर्म को आर माना था इनर्जी वहला टर्म है तो इसमें किसी को confusion है तो बोल दो ने तो यह याद रखो और पूछा जाए रहC का वैल्यू कितना होगा तो माइनेस 13.6 एलेक्ट्रोन वोल्ट सोड़ी माइनस नहीं रहC का वैल्यू 13.6 एलेक्ट्रोन वोल्ट आगे बढ़ू इससे यह लास्ट क्लास का था अग्ट्रोन अग्ड़र्यन यह लेक्ट्रोन ड़्यू जगा 1 हो जाएगा 1 by lambda is equal to R 1 minus 1 upon m square minus 1 upon n square अब इसमें बहुत सारे series हैं बच्छों n is equal to 1 n is equal to 2 n is equal to 3 the state excite higher state अगर कोई भी एलेक्ट्रॉंस जो एक्साइट इस्टेट में है, जैसे 2 से 1 में आया, या 3 से 1 में आया, या 4 से 1 में आया, कहीं से भी 1 में आ रहा है, that means if m is equal to 1 और n क्या हो जाएगा, highest state, n is या तो 2 हो, या 3 हो या जो भी है, तो उस केस में जो सेरीज मिलेगा, that is called बालमर सेरीज. बालमर नहीं क्या होता, इसको लाइमन बोलते हैं ना, sorry? इसको लाइमन सेरीज, या तुम लोग पता है कि लाइमन का पहले डिसकोवरी हुआ था या बालमर का, पहले कौन खोजा गया, इनीवन? कुछ बच्चों ने जवाब दिया है, तेजस ने कहा, sir, बालमर, बहुत बढ़िया, बालमर पहले देखा गया, विकाज अभी जस्ट देखेंगे, बालमर होगा, वो विजबल रेंज में आएक, और लाइमन जो है, वो अल्ट्रा वाले ट्रेल में आएगा, पहले विजब सिस्टमेटिक में लाइमन पहले आता है, इसको बोलते हैं, लाइमन सीरीज, कहीं से भी आए, n रिकल टु बन, लाइमन सीरीज का इसके कॉस्पॉर्णिंग कुछ वेवलेंथ होगा, इसके कॉस्पॉर्णिंग कुछ होगा, और जो इन्फिनीटी से आ रहा है, इसके पास स सबसे जादा इनर्जी होगा, इसको कहेंगे लिमिटिंग वला होगा, और यह है हमारा फिर्स्टमेंबर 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 1 by lambda is equal to R 1 upon M to fix 1 ही हो गया 1 है और N है कितना है 2 2 square 2 2 square 1 by lambda आ जाएगा बच्छो र 1-1 by 4 that is equal to 3 R by 4 so lambda comes out as first member lambda 1 लिख देता हूं 4 by 3 into 1 by R अब बच्छो यहां पर मैं लिखना हूं 1 by R का value क्या होगा 1 by R 1 upon 1.097 into 10 to the power minus 7 इसको एक काम करते हैं 100 by 109 into 10 to the power minus 9 ऐसे भी लिख सकते हैं 100 by 109 एक rough approximation करना इतना नैनो मीटर 100 by 109 नैनो मीटर तो roughly 100 से थोड़ा सा कम है यह ना तो 100 divided by 1.09 100 से थोड़ा सा कम तो यह जाता है 91.2 नैनो मीटर तो यह यह याद रख ले ना 1 by R का वैलू 4 by 3 into 91.2 नैनो मीटर तो यह देख लो कितना आता है रफली जा रहाँ मैं नेक्स पेश जा रहाँ रहाँ नेक्स पेस्ट रहाँ यह नेक्स पेह यह जाडा हूं बाहता है था देख वेलेंथ लिमिटिंगींबर of the Lyman series. लिमिटिंग मेंबर के लिए लिमिटिंग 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 लि लाइमन्स स्रीज शॉर्टेस्ट वेवलेंथ जो कि लिमिटिंग होगा वह है 91.2 नैनोमीटर का और लॉंगेस्ट वेवलेंथ सबसे बड़ा जो है है 4 x 3 x 1 x R है 121 about 4 x 3 R. अगा इसको अप्ट्रम में पुट करें एक दूसरा होगा अगा इसकेंड मेंबर आफ नायमन्स स्रीज निकाल के पहले बताइए फिर थर्ड यह पास पास आने लगेगा बच्छों बहुत पास पास और लिमिटिंग मेंबर जायगा एक सेकेंड उल्टा कर दियाओ में मैं इधर लिख रहाओ वेबलेंथ इस तरफ किदर दिखाओं डिक्रीजिंग इंक्रीजिंग वेबलेंथ दिखा रहाँ है ना तो उसकेज में कैसे ड्रॉ करूँगा इंक्रीजिंग इधर दिखा रहा हूं तो यह सबसे पहला मेंबर जो होगा वो होगा मtoiढ डीजिंग-षら प्री एहां वेबलेंग वेबलेंग पहर यहक्सर वेबले ग्सट्रीजिंग वेबले है उसके अटारॉ टुकर दिखाओं वेबलेंग एह क्रौश्टिंग चलावेबलेंग सेकंड मेंबर और यह पास-पास होने लगेगा और पास-पास होते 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 लास्ट जो मेंबर होगा वो होगा 1 by r ठीक है 91.2 nanometer और यह 121 nanometer कोई बच्चा मुझे यह बताएगा कि सेकंड मेंबर का वेबलेंद क्या होगा r के टर्म में रितुजीत ने कल्कुलेट के आर के टर में बता हूं धननजे ने बताया नाइन अपॉन यह बार-बार पहसान कर रहे है नाइन अपॉन एट आर किरन खरणाय ने भी बताया रितुजीत धननजे गुड़ अब यह देख सकते हो बच्चों यह तुम्हारा किस रेंज में है लाइमंट स्रीज लाइज इन अल्ट्रा वायलेट विकाज विजबल रेंज इस फोर हंडे नैनो मीटर से लेकर के सेवन नैनो मीटर है तो इस रेंज से बाहर यह अल्ट्रा वायलेट रेंज में यूवी रेंज में है नेक्स पेज पर जाड़ा हूं वालमर्स सिरीज जो बच्चों को याद है वो उनके लिए रिवीजन हो जाएगा वन बाई लाम्डा वालमर्स सिरीज क्लिए कहेंगे कहीं से भी सेकेंड लेवल में आड़ा है यह फर्स मेंबर हो जाएगा सेकेंड मेंबर हो जाएगा थर्ड मेंबर हो जाएगा ऐसे और लास्ट में लिमिटिंग हो जाएगा उसके लिए टू ने एम लिख रहा था एम में आ रहा था एम इसकल पर फस्तमंबर क्लिभ लांड भामर स्रीज 1 by 4 minus 1 by 9 1 by lambda is equal to 5r by 36 that means lambda 1 first member 36 by 5 into 1 by r about 1 by r 91.2 और यह लगभग 7 है 7 into 7 से थोड़ा जादा 91.2 रफली कितना हो जाएगा 3 70 से थोड़ा जादा है इराउंड 400 नेनो मीटर कास पास पहुंचेगा है रफ बता रहा हूँ यह इतना इतना है फ्रेक्प है पूर्भण ऑनदा है 9 फिराक्प इतना है 9 बतादा रहा हूँ यह पूब अलिम्टीग उप अलिम्टीग उपटाप इतना है लिम्टिंग क्लिए न क्या हो जाएगा न इसकल तू इंफिनिटी हो जाएगा इस इंप्लाइज लामडा इसकल तू फोर बाई आर यहां पर 370 लिख दिया याँ सोरी यह 700 का स्पास आएगा न स्पास इसकंटि इंट्यम क्यू आएन हो जाएगा अब इसके पीछे कियो निकल वा रहे हैं क्या इसका रीजन है यहां पर क्या हो गया बालमर किस रेंज में आ गया बालमर जो आया था 360 सम्थिंग 365 नैनो मीटर से ले करके राउंड सेवन 640 के रेंज में आया या उसमें कहा है फोर बाई आट से ले करके 36 x 5 x 1 x r के रेंज में आया था इस लाइ इन विजिवल रेंज बालमर के बाद कौन से आ राता है पास्चन इसका तुम लोग खुद से निकालोगे पास्चन का निकालो फर्स्ट मेंबर आर वन अपन यह हो जाएगा बच्चों 3 का स्कॉर 9 माइनस 1 बाई एन अस्कॉर क्या है एन क्या क्या हो सकता है 4 5 6 तो फर्स्ट मेंबर निकालो क्या है और लिमिटिंग मेंबर निकालो इन टम्स आफ आर ही अब निकालो पास्टन के बाद ब्रैकेट के बाद पीफंड ना यह तुजीत और यह अपने नोटुबूक में तुम लोग निकालोगे इसमें कोता ही नहीं बरतना है और अब मैं दूसरे पेज पर ले रहा हूँ जो मुझे बताना था आप यहां पर देखो सब को समराइज कर रहे हैं लाइमन स्रीज का फर्स्ट मेंबर था 4 by 3 into one by r our limiting member tha one by r इसका सेकेंड मेंबर होगा फिर कोई थर्ड मेंबर होगा फिर फोर्थ मेंबर होगा और फिर पास पास आने लगेगा सब यह ध्यान देना है यह हो गया बैचों लाइमन यह स्पेक्ट्रम बना रहा हूँ बालमर्ड सीरीज का पहला जो था फिर्स्ट मेंबर था वो था 36 अपन 5 इंट 1 बाई यार्ड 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 यह है फोर ताम्स यह लासम बहुत बहुत पहले कि बहुत पास फास सब tre यह समझना है and there is no overlapping region यह दिखाना था मुझे यह हो गया वालमर आसा डाग्राम द्रॉप कर लोगे और लिमिटिंग मेंबर मुझे बताओ पास्टें का और फ़र्स्ट मेंबर बताओ पास्टें का मनस्वी बताओ कितना दा फिर्स्ट मेंबर 144 अपन 7R और लास्ट मेंबर 9 by R 144 अपन 7 into 1 by R है और यह है 9 by 9 by R अब देखना यह 7 into 1 by R था और यह 9 मतलब यह और यह overlap ने करा दूर है लाइमन बालमर का overlapping नहीं है बालमर पास्टन का overlapping नहीं है लेकिन अब मैं बताराओ कि इधर यह तुमारा हो गया पास्टन पास्टन और ब्रैकेट यह overlap करेगा ब्रैकेट का limiting member देखना तो इसके अंदर आ जाएगा आ रहा है क्या किसी ने देखा यह यह जो देख रहा हूं पास्टन ब्रैकेट का लिख रहा हूं इसके बाद सारे सिरीज ओवर लाग करेंगे एक दूसरे से तो यह समझाने के लिए मैंने इतना पासर यह 16 बाई आर है और यह देखो यह कितना है 16 बाई आर से थोड़ा बड़ा है यह लगबर 20 बाई आर के असपास है यह 16 बाई आर से देजे ओवर लापिंग दीजेंग तेजस अब देखना एक सवाल में पूछता हूँ बताना कि तुम कौन से सवाल का अंसर दे पाऊगे हाँ मेनी लाइन्स चाले बच्चे देखना यह मेरा फेवरेट सवाल है अभी तक पूछा ने आई टी का भी पूछ सकता हूँ मेनी लाइन्स आफ ब्रैकेट सिरीज लाइज इन पास्चन पास्चन रेंच एक सवाल यह रहेगा और दूसरा रहेगा हूँ मेनी लाइन्स पास्चन स्रीज लाइज इन रैकेट कौन से सवाल का जवाब तुम दे सकते हो फर्स्ट वाले का या सेकेंड वाले का मिलब कल्कुलेट करके किरन ने कहा वन का जवाब दे सकते हैं गलत जवाब है वन का नहीं दे सकते हो यार मैं ऩुकरने डाग्राम भी तो बनाया है एँ हॉम्म नी लाइन्स आफ ब्रैकेट सीरीज लाइज इन ।टास्चन स्रेंजी यह यहां से यहां तक का पास्व्म देंज इसके अंदर यहां पर बहुत पास पास बहुत सारे हैं सिरीज में ज्यादा रहती है लाइन्स की सिरीज में तो इन्फानाइट नंबर आफ लाइन्स है ना क्या यह बता पाऊगे लेकिन उल्टा का हो कि पास्चन सिरीज का कितने लाइन्स इस ब्रैकेट के रेंज में इतने में या तो एक दिखरा एक हो गया या दो होगा मुश्किल से तीन क्या भी क्लियर हुआ या नहीं हुआ धनन जाएं अधर्ब ने कहाँ सर एक बर और एक्स्प्लेंग कर दो पास्चन स्रीज में बना रहा हुँ इस पास्चन स्रीज और एक लिमिटिंग जा रहा है कहीं पर और मैं ब्लू कलर से बना रहा हुँ ब्रैकेट सिरीज ब्रैकेट का फर्स्ट मेंबर यहां पर जो कि कुछ होगा बहुत पास-पास यहां पर थ्वार से जादा ही बना दिया यह बहुत पास-पास है बहुत सार लाइन से तो यह हो गया बच्चों यह ब्लू कलर से जो दिया यह दिस पास्चन स्री रैकेट और यह रेड कलर वाला जोन यह है पास्चन मैं कहूं कि पास्चन स्रीज के कितने लाइन्स ब्लू कलर वाले जोन में हैं कोगे सार अभी जो दिखाया महनेत एक और दो लाइन लेकिन मैं उल्टा कह दूं अफान हो सैंकि परट क MOV Southwest कोपद दो वद्टा मलतम लाइन्स कृम पास्ट्थ ipman यह इ Temple कोण नहीं कर पाऊut कि इन फैनाइट मवर पासमें में आया तो अधऱा इस क्रीभाली क्लीर हुआ ह्चलो नहीं क्लीर हुआ दूम नाहीं क्लीर हुआ दो तो बात् Freeman झाल झाल यह ऐसा भी डाग्राम दिखा रहता है युशूट कमफर्टेवल कि हाँ यह आर्बिट दिखा दिया तो कहीं से भी यह आ जाएगा सेकेंड से आया थर्ड से आया या फोर्ड से आया तो यह जो स्रीज बनेगा दिखा दिखा रहेगा तो में कहीं से आ रहा है अलग कलर से दिखा रहा हूं यह हो गया बालमर और फ्री में कहीं से भी आ रहा है यह हो गया पाशन और सों अब एक समाल लेते हैं इलिब ज्ली, यहिंस्वी, ज्यान धर नसे दिखा बालमरे हैं कवैं कहीं और में, आहिंस्वियन गवह, कि अवाय वीन, 신ने खरो क रह traveling, और में, बाहाएं from second excited state to ground state for Helium plus Ion. जल्दी से सॉल्व करके बताऊ और कहसे निकाले इस पूम। आर के तर में बताने अंसर। तो मैं यह करता हूं वन बाइ लामडा इज एक्वल टू आर जेड़ स्क्वार वन बाइ एन स्क्वार माइनस वन बाइ एम स्क्वार पुछ बच्चों ने जवाब दे भी दिया है। हीलियम प्लस के लिए कहा है तो जेड़ कितना हो जाएगा बच्चों तो जेड़ स्क्वार हो जाएगा टू का स्क्वार फोर वन बाइ कि यहां पर वन बाइम स्क्वार मानेस वन बाइन स्क्वार लिखना था जो मने अभी तक कन्वेंशन लिया उसमें मैं ले रहाँ एन से एम में ट्रांजिशन हो रहा है लोन वन बाइ स्क्वार में वन बाइ सब्सक्रुद एम हो गया बच्चों गांड श्क्वार माइन स्क्वार मानेस बाइ मतलब होता है N is 3, third state, third energy level, that is equal to 4R into 1-1 by 9, lambda comes out as 9 by 32.8, what is the answer, look at the answer, look at the answer, yes, Shubham is correct, Kiran Karnar is correct, Dhananja is correct, Manasui is clear, what is the answer, is the answer, thank you again. किसको बोलेंगे? कितना energy is required to take, to knock out electrons from the atom. नॉक आउट इलेक्ट्राउन नॉक आउट इलेक्ट्राउन वहार निकाल लिया तो ग्राउंड स्टेट में अनाइशन इनर्जी कितना होगा तो इसका इनर्जी है माइनस 13.6 इन्फिनीटी पर जाएगा बाहर निकाल लेगा तो इनर्जी हो जाएगा 0 तो आनाइशन इनर्जी कितना हो जाएगा 13.6 इलेक्ट्राउन वोल्ट यह बात समझ में आई अगर मैं पूछू कि लीथियम प्लस प्लस के लिए वाट इस आउनाइशन इनर्जी आउनली ए वर गांवर स्टेट बाच्टो यह न यह जागा वाइनस 13.6 है लेक्ट्राउन टो X-RM A-N² होता है। है ना। तो लिथियम कली हो जाएगा , –13.6 into 9 3 ka square divided by N2। Ground statically N1 लेंगे। स्वाइन इसन इनर्जी कितना हो जाएगा ? 13.6 into 9 eV correct ना। Good दुझ तुझी इसके सवाल कर लो मैंने एक assignment भेजा है हमने देख लिया assignment booklet तो किया ही होगा booklets के सवाल मिलेंगे यह assignment करो फिर मैं test लोगा अब मैं बात करता हूँ hydrogen atom की minus 13.6 minus 3.4 मैंने याद रखने के लिए कहा था minus 1.51 minus 0.85 everyone should remember this value this difference is 10.2 electron volt this difference is 12.09 electron volt and this difference is 12.75 electron volt if a photon यह concept भी है बच्छों आफ इनर्जी 11 electron volt an incident on hydrogen atom in which state the electron will go किस स्टेट में जाएगा इलेक्ट्रॉन conceptual सवाल है 11 electron volt का क्या first excited state में जाएगा यह second excited state में जाएगा सोच के बताना सोच के बताना मौध बढ़िया अरी तुझी यह मैने तो पढ़ाया ही नहीं है सवाल पूछ दिया थी नहीं है सवाल हे तो गढ़ाया नहीं है तो इनर्ज एट अधर छ दिफरेंस आप इशे में जाएगा educators एंधन lucky 100 rapt 시작 वाल होगा यहाज 1गन अध़ इना यहाजव्वल्ट. अब्सक्राइब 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 अगर एक hydrogen atom है और एक photon आया ग्राउंड state में है एक photon आया 14 electron volt का इनर्जी है इसके पास क्या ये electrons एब्जॉर्ब करेगा कर सकता है और ये electrons बाहर निकल जाएगा फिर वापस नहेंगा ये बाहर निकल जाएगा atom से and then how much kinetic energy the electrons will have जो 13.6 electron volt वो खर्च कर देगा बाहर निकलने में और बचा 0.4 electron volt जो इसके पास रहेगा आज एक kinetic energy नहीं फोटोन एब्जॉर्ब होगा इस केस में फोटोन एब्जॉर्ब होगा जो पिछला केस था उसमें कोई ये लॉजिक दे सकता है कि फोटोन 10.2 electron volt लेलिया एक electron 10.2 electron volt का और बचा हुआ जो 11 electron volt का दिया ये फोटोन दूसरा फोटोन निकल जायगा वह फोटोन ऐसा नहीं होता है ऑदर विल्ट्रों से अब्जोब्स फिल्ट प्रव एक अब्सके है अब्सक्राइग अब्सक्राइग एगि फिस फिरब्सक्राइग विल्टों। इमिटेट ने एक बार सवाल पूछा था कि हाइड्रोजन आटम में पहले एक फोटोन 10.2 एलेक्टोन वोल्ट का इंसिदेंट करा है आफ्टर वन माइक्रो सेकंड या 2-3 माइक्रो सेकंड फ्यू माइक्रो सेकंड बार एक और फोटोन इसे डेट करा है 15 एलेक्टोन वोल्ट का तो डिटेक्टर जो है वो क्या देखेगा है रिटेक्टर विटेक्ट टू फोटोन या 3-phooton आटक्रोप्शन था तो इसका अंसर अटेक्टर विल अब्जोर्ब्स a photon of 10.2 electron volt and an electron of kinetic energy how much 15-13.6 electron volt का कुछ बात समझ में आई इसका मिनिंग क्लियर हुआ वन माइक्रो सेकेंड टाइम रितो जीत ने बहुत अच्छा बता है सरस्टे टाइम से जादा है मतलब 10.2 का लिया एब्जॉर्ब किया और फिर क्या हुआ वापस आ गया शाटर सेट में गया वापस आया तो 10.2 electron volt का इमीट कर दिया दूसरा photon आया 15 का वो लिया electrons और वो बाहर चला जाएगा 13.6 कर्च कर दिया इतना जो बचा हुआ वो काय तिक नर्जी है बच्चों आज खतम ने हो पाएगा आज तो बड़ा क्लास आर भी अर भी स्लो ही हो गया है अगर एलेक्ट्रोंस रिवाल्व करा सपोर्ज एनर्थ स्टेट में है एलेक्ट्रॉन के लिए अगरेव स्टेटा देवाल्व करा कर देवाल्व करंग करंगार्ण यह करें लूप है तो कितना होगा तो हमने बताय था Q into F, Q charge revolve कर रहा है फ्रिक्वेंशी है तो Q into F, पर सेकंड इतना चार्ज जा रहा है, this is current, Q के जगा पर हो जाएगा E, और F क्या हो जाएगा बच्वेंशी फ्रिक्वेंशी, फ्रिक्वेंशी क्या हो जाएगा, 1 by time period, यह 2 pi by omega, ऐसे लिखनों, omega by 2 pi time frequency, omega हो जाएगा V upon 2 pi r, is it correct? अब V का value put कर दोगे, R का value put कर दोगे तो आ जाएगा, तो मैं उतना नहीं कर रहा हूँ, मैं Nth state में गर पुछू, तो V is proportional to Z by N, and R किसके proportional है, N square by Z, so I will be proportional to, Z square upon N, Q, और बाकि तुम्हें V का भी value पता, R का भी value पता, you can put there, अब इससे भी important चीज़ पूछता है, अब यहां से एक चीज़ और भी देख लिया, frequency भी पूछा रहा है, तो frequency किसके proportion है, तो बच्छो, 1 by N, Q का, यहां पर तो सिर्फ E है, नेक्स्टिज मागनेक्टिक मोमेंट, अगर यह लूप बना रहा है, करेंट करेंग लूप, तो वाट वी दा मागनेक्टिक मोमेंट, मागनेक्टिक मोमेंट इज, I into A, I अभी लिखाए, डेकना, E into V upon 2 Pi R, और यह क्या लिखू हूँ, लूप का अरिया पाई रस्क्वार, बहुत सिम्पल, बहुत सिम्पल, E upon 2, A का चला जाएगा, V into R, यह जरूर को नोट्बूक में लिखना बहुत इंपोर्टेंट है, यह V into R को सिम्पल फार्वेंट में लिखना चाहता हूँ, देखना में लिखना हूँ, E upon 2M, MVR, अब बच्चों को समझ मैं होगा कि हम क्या चाहरा है, MVR क्या पुट कर दूँ, यह अग्नला मोमेंटम हाँ, यह अग्नेटिक मोमेंट का बहुत इंपल सा फॉर्मूला आगया, E upon 2M, N, H upon 2Pi, और एको सिच देख सकतो, so mu is proportional to N, magnetic moment is proportional to principal quantum number. श्सको स्टार मार कर लो दो स्टार, इस इंपर्टन, okay, झाल झाल करवाने के पिछे मक्सद ही था कि तुम लोग आजड़ी दो तीन बार डिराइव कर चुके होगे और फिर से हमने इसको करवाया पूरा डेरिवेशन करवाया इसके पिछे मेरा अदेश इस तुम इतने से पन्फटिब हो, कभी सिटुतियों से और दे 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 तिल्ஙक ये रखते। दे दे परमूला ते रहें तो पर्मूला कम येक्स वाले रां तो if if a proton and electron is U is equal to minus K E square upon 3RQ. Asaic hypothetical situation Leah, then derive energy of any state assuming Bohr's model to be true. अब यह सवाल दे दिया और ऐसे सवाल आयटी ने पूछें अब बच्चों यहां से चीजें बहुत बहुत इंपोर्टेंट हो रही है जो मैं चाहता हूं कि तुम लोग करो बहुत इंपोर्टेंट हैं. कितने बच्चे यह हैं तर्कनेक्टेड हैं तीन गये अभिषेक, आचल, आकाश, अनुराद, अपूर, वथार, देवधर्ता, धननजय, तीरन, मनस्वी, निखिल, पूजा, प्रतीक, रितुजीत, साहि, शंकृत, शंकृत, तुम बहुत गया शंव्त्वत्वत्वत्वत्व परसाद गीते हो क्या कनेक्टेड परसाद गीते नहीं है सुधिस्मर्ण ? यस सर्चिस्वाइ और आज व्यूग师 है तनिस्क टिवारी नहीं है प्रेजेंट, सिर्फ मुझे सिंसेटी दिखाए कि सर्फ मैं बहुत सिंसेर हूं, इजे कभी क्लास में दिखा नहीं, सिर्दान प्रेजेंट हो, तुम्हा दोस्त है कि नहीं है, नहीं है लगता है, चलो, ये सॉल्क करते हैं बच्छों, बोस्त मोडल तो भी ट्रू का मतलब, सिंपली लिखेंगे, Mvr is equal to Nx by 2pi, इस इस फिर्स अंगलों मोमेंटम विल रमेन कंजर्ब, फिर्स एक्वेशन, दूसरा, क्या लिखते हैं, रिक्वार्ट सेंटिपितल फोर्स, दोनों के विच के अट्रक्टिप फोर्स करेगा, के e2 by r to the power 4, माइनस ही रहेगा, चुकि यह माइनस 3 रहेगा और यह माइनस, और एक माइनस ही है, यह माइनस साइन बता रहा है कि अट्रक्टिप फोर्स है, और अट्रक्टिप फोर्स ही चाहिए, के2 by r to the power 4 that is equal to, m v square by r so k e square is equal to m v square r cube ठीक है ना and then यहां पर m v r put कर दो तो radius निकल जाएगा this implies k e square v r ka whole square put करते है m into sorry m into m रहा v square r square के जगह पर यहां पूट करते हैं v square r square n x by 2 pi m ka whole square into r यहां एक करते हैं na q put करते हैं because मुझे तो velocity चाहिए हमने इनरजी r define करना है तो r निकल जाएगा यहां से निकल गया r और एकर v निकालना है तो क्या put करेंगे ऐसे k e square is equal to m upon v और v square r cube को यहां से put कर देंगे n x by 2 pi m ka whole cube so you will get v from here v निकल गया तो काइनेटिक इनरजी निकाल लोगे half m v square यह काइनेटिक इनरजी हो गया and this potential energy is given तो तुम्हे टोटल इनरजी निकल जागा जो पूछा है हमने क्या यह बात समझ में आ गई है पूरा यह आगे बढ़ते हैं एक और सवाल लेते हैं एक और सवाल लेते हैं force between electron and proton complete during the two charge force between the two charge is one by R square plus beta by R cube यह भच्बैलल को रहा सवाल है और में का सवाल है मेरा फेबरे स्वाल है बहुत मज़ा आता है इसको सॉल परना हमाँ इसको इसको सॉल परना हमाँ if this is modified version of force between two charges assuming bourse model to be 2 fine radius of nth orbit radius of nth orbit in terms of bourse radius a9 a9 bourse a9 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 m a9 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 झाल झाल लिखना तो यह है रिक्वार्ट सेंटिपीटल फोर्स यह प्रोवाइड करेगा वन बाई फोर पाई एपसाइलन नॉट यह स्कॉर वन बाई आर स्कॉर प्लस बीटा बाई आर क्यू यह स्कॉर प्लस बीटा आर क्यों बीदर लेके चला रहता हूं क्या हो जाएगा एम वीए स्कॉर पाई एपसाइलन नॉट एम वीए स्कॉर और स्कॉर एक्वेशन बन फोर अरें इस ताम में क्यों लिखना चाहा रहा हूं बिकॉज मुझे पता है बोर्स मोडल का बेसिक कॉंसेप्ट एम वी आरेज नेच अपान 2 पाई इस इक्वेशन 2 एक्वेशन 2 को यहां पर यूज कर लो आर आरेखान को थाला को को यहां प्राट आरेखर हुज कर स्कॉर अरेखराट स्कॉर least of the और एक M नीचे आजाएगा, और यहां से देखलो, R प्लस बीटा आजाएगा, 4 Pi जाएगा, N2 H2 अपॉन, 1 Pi बचेगा, 1 M बचेगा, Pi इंटु M इंटु E स्कार नीचे, बच्छों यह, और एक अप्सालन नॉट कहा गया, अप्सालन नॉट भी था, यहां हम प्सालन नॉट प्सालन नाओ, और बोर्स रडियस, R is equal to n square a0 minus beta, so again this is good sum. नेक्स सवाल लेकता हूँ, बच्छों भी बोर्स मुड़े में बहुत चीज बचा हुआ तो एक full class लगेगा भी कम से कम, मैं सोचा था कि आज complete कर दूँ बट फास्ट भाग रहा हूँ तो भी नहीं हो पाया, if a charged particle is rotating a circular path, CIRCULAR ORBIT and direction of magnetic field and direction of magnetic Field if we apply concept of concept of Bohr's quantization of momentum or Bohr's principle quantization of angular momentum then find energy of nth level Bohr's model true we say if charged particle magnetic field move move so that certain specified orbit then what energy is mv is equal to mv is equal to e b into r to mv by qb and mv r and mv r and mv and mv upon eb that is that is n h by 2 pi because we need to find energy we need speed to find energy we need speed half mv square is r eliminate r r as a so half mv square this becomes half mv square directly half mv square n h by 4 pi e into b sq total energy formula . twice of this he r minus times minus is k w y y y बच्चों यही रह जाएगा because magnetic field के corresponding potential energy तो डिफान ही नहीं है so इस सवाल का main crux था कि इसमें potential energy नहीं लिखेंगे total energy will be only kinetic and it will be positive this is the total energy क्या है सवाल पीर तो अभी बहुत सारे टाइप के सवाल है एक टाइप के सवाल तो हमने करवा ही नहीं जो मतलब electrons, photons incident करा electrons गया second state, third state में कौन-कौन से photons होंगे कितने photons होंगे वो थोड़ा सा बता दिया था वो खुद से सवाल करो mostly सवाल सॉल्व होंगे जो assignment मैंने दिया उसको solve करो और कल जो class होगा उसमें हम लोग discuss करेंगे हम लोग hypothetical वाले सवाल ले लिए एक IIT ने बड़ा अच्छा सवाल पूछा था diatomic के लिए rotational के लिए बोर्स मोडल अपलाए करना comprehension में 12 marks के questions थे comprehension में मुझे याद में एक जाट टियर कौन सा पूछा है बहुत important है उसको करना next class जो हमारा होगा उसमें हम लोग discuss करेंगे collision उसके बाद discuss करेंगे बहुत important कि अभी बोर्स मोडल जब हम derive कर रहे थे तो nucleus को हमने rest में माना हमने electron को माना कि nucleus के बहुत revolve करा but actually में electron nucleus plus electron system के center of mass के बहुत revolve करेगा है ना तो इसमें बड़ा interesting fact में बताऊंगा कि hydrogen और deuterium deuterium exist करता है hydrogen का isotope से वो इसी fact पे discover किया गा था यही method था यही चीज था concept तो उसपर discuss करेंगे कि nucleus के mass को consider करेंगे तो हमारा expressions में क्या change आएगा energies में क्या change आएगे करेंगे कि electrons के जगह पे कोई दूसरा charge particle जिसका mass थोड़ा जाएदा है अलग है IIT ने भी पूछा है to हमारा energy level क्या आएगा ठीक है to collisions और यह वाला concept and then last में हम लोग discuss करेंगे Frank-Hard's experiment which is experimental proof कि हाँ material के atom में का एक energy state exist करता है this is another very important experiment जो मेंस में पुछा आता है advance में साइद ना पूछा जा तो Frank-Hard's experiment जैसे Davison Germar हमने पढ़ाता है Davison Germar क्या बताता है तुम्हें पता है मैना स्वी, Davison Germar experiment क्या बताता है वह experimental proof से वह दीब्रोगा है wavelength का आज का session करेंगे करेंगे पता है झाल